23 जुन 2021 को आकाश प्रजापती अपरहण कांड को लेकर भारतिय प्रजापती हीरो अगनाइजेशन के जिलाध्यक्ष डॉक्टर मनोज कुमार प्रजापती के नेत्रत में पदा अधिकारियों ने मुख्य मंत्री को संबोधित ग्यापन कन्योज अपर जिलाधिकारी को सौप आज तक पुलिस को कोई भी सुराग नहीं मिला इस घटना को लेकर प्रजापती समाज में बहुत आक्रोश है आकाश प्रजापती के पिता स्वर्गय सतेंद्र प्रजापती का साथ मैं को कोविट की वज़े से निधन हो गया परिवार इस समय विशम परिस्तितियों से दन हो जाने की वज़े से भारतिय प्रजापती हीरो अगनाजेशन एवम समाज के ऊपर इस केस की जिम्मेदारी और बढ़ गई है प्रदेश महासरजीव सतीस चंद प्रजापती ने कहा कि जब तक आकाश प्रजापती अपर्ण का प्रदाफास नहीं हो जाता तब तक हम यह लडाई लड़ते रहेंगे इसके साथ ही यदि पंद्रा दिन के अंतर इस केस का परदाफास नहीं किया गया तो संगटन वे समाज अंशन वे परदशन करने को मजबूर होगा इसके साथ ही पुलीस अदिक्षक करनोज सीरी परशांत वर्मा से मुलाकात कर उनको भी अत अंकित परजापती चे tratar पंचायit के सदस्य एवम आकासधी परजापती की माता स्रीमति रहा परजापती भी मौजूद रहें पुनीस मर्द को गायव होगा है तक से अभी तक कोई पटा नहीं है और हम अपने बेटे को पाना चाहते हैं कुछ भी हो जाए बेटा मेरा मिल जाए मुझे किसी से कुछ नहीं करना है सिर्फ हम अपने बेटा चाहिए तो क्या असवासन मिलता आपको यहां से हैं हमा तो अज आप लोग मिली तो आज कि असवासन मिला अप लोगों को तो क्या आप इनकी बातूर सेहमत हैं है आज बिगत 19 माच को हमारे समाज में पूरा राय ठाना इंदरगड के तहत उन्यस माच को हमारे समाज का एक बेटा जो इडिस बरसका था अज तीन महीने पूरे हो गए हैं हम लोग कई वार आज रहना प्रदर्शन किये हैं कई और जयापन दिये हैं मुक्रमंती को भी संवोरित किया है बिदायक या मंत्री या राजनेता का विर्टा होता तो पुलिस प्रसासन उसको 24 गंटे के अंतर गतब तक खोच कर ले आती लेकिन हमारे समाज का कोई कहने वाला नहीं है हम लोग सीधे सुभाव के हैं हमारा समाज सीधा है इसलिए हमारी आवाज को सुना नहीं जा रहा है म अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें